अब हम देखते हैं, हमने जितने भी खनिज संसाधनों की बात की है तो उसमें हमने देखा था कि कुछ जो संसाधन है वो सीमित हैं, कुछ असीमित संसाधन हैं। तो जो सीमित संसाधन है, ये हम अपने खनिज संसाधनों का संरक्षण किस प्रकार करें, तो उसमें हम सबसे पहले देखते हैं आपका निर्यात में कमी लाकर, निर्यात में कमी लाकर। सबसे पहले तो हम ऊर्जा के संरक्षण के लिए या खनिज संसाधनों के संरक्षण की जब हम बात करेंगे तो चूँकि हमारे देश में ही जनसंख्या इतनी है कि जितना उत्पन्न किया जा रहा है, जितना उत्पादन हो रहा है खनिज संसाधनों का, जितनी मात्रा उपलब्ध है, वो सभी जो है वो हमारे देश में ही उसका जो उपभोग है वो किया जा सकता है, मतलब उसकी आवश्यकता है। हमारी जनसंख्या के हिसाब से जितना खनिज संसाधन उपलब्ध है उन सभी की हमारी देश में ही आवश्यकता है। तो आ, हम उसे बाहर क्यों भेजें जब आवश्यकता के अनुरूप वो उपलब्ध हो रहा है? तो पहले हम अपनी आवश्यकता के अनुसार उसकी खपत अपने देश में ही करें, उसकी आवश्यकता की पूर्ति करें और फिर जो अतिरेक होता है तो हम उसे बाहर दूसरे देशों को निर्यात करें। तो सबसे महत्वपूर्ण बात तो है कि हम अपने खनिज संसाधनों का अपनी आवश्यकता के अनुरूप या अपनी आवश्यकता की पूर्ति करने के बाद ही उसमें निर्यात करें। तो निर्यात में कमी लाकर भी हम अपने खनिज संसाधनों का संरक्षण कर सकते हैं। दूसरी बात है, जो ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत हैं उनका विकास किया जा सकता है। जैसे हमने बात की थी कि कोयला जो है या पेट्रोलियम या नाभिकीय ऊर्जा की जो हम बात करते हैं, जो ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं जिन्हें हम अधिकतर उपयोग में सामान्य जीवन में उसे अधिक से अधिक मात्रा में उपयोग में लेकर आते हैं, लेकिन इनकी मात्रा जो है ये सीमित है, सीमित संसाधन है। तो इनके लिए हम ऊर्जा के जो और वैकल्पिक स्रोत हैं, जिसे हमें अभी पढ़ा था, चाहे वो सौर ऊर्जा की बात करें हम, पवन ऊर्जा की बात करें, बायोगैस की बात करें, आजकल तो गोबर से भी जो है आपके क्या उत्पन्न किए जा रहे हैं, ऊर्जा उत्पन्न किए जा रहे हैं गोबर गैस बनाकर, और उसे घरेलू खाना बनाने के रूप में, ईंधन के रूप में हम उसे प्रयोग में लाते हैं। तो इसे ऐसे ही बहुत सारे जो वैकल्पिक स्रोत हैं जिन जो हमारे देश में अभी आ, उतनी अच्छी तरह से विकसित नहीं हो पाए हैं, उन सभी आ, जो वैकल्पिक स्रोत हैं उन सबको हम विकसित करें और ऊर्जा के जो परंपरागत स्रोत हैं उनके विकल्प के रूप में, बेहतर विकल्प के रूप में उनका प्रयोग किया जाना चाहिए। फिर हम बात करते हैं जो धातुओं का पुनर्चक्रण है।
धातुओं के पुनर्चक्रण के द्वारा भी हम उसे सुरक्षित और संरक्षित रख सकते हैं। जैसे ऐसी धातुएँ जिन्हें हम गलाकर और फिर से दूसरे उपयोग में ला सकते हैं, जैसे तांबा हो गया, सीसा हो गया, जस्ता हो गया, लौह अयस्क की हम बात करें तो ये सभी जो हैं सीमित मात्रा में हैं, अपर्याप्त हैं, इनकी भी मात्रा सीमित है। तो हम इसके उपयोग के बाद इसे गलाकर रीयूज़ कर सकते हैं या चक्रीय पद्धति के द्वारा हम इसका दोबारा उपयोग कर सकते हैं। तो आ, ये जो वेस्ट होता है इन धातुओं के उपयोग के बाद जो हम ये कह सकते हैं जो वेस्ट बचता है, जिसे हम इंग्लिश में स्क्रैप कहते हैं या हिंदी में सामान्य भाषा में हम इसे रद्दी के नाम से जानते हैं। तो इस स्क्रैप का जो उपयोग है इसका उपयोग होना चाहिए, मतलब दोबारा रिसाइकल करके इसे उपयोग किया जाना चाहिए, जिससे भी हम अपने खनिजों को संरक्षित कर सकते हैं। फिर है नेक्स्ट प्रौद्योगिकी का विकास। हमारे भारत में जो खनन कार्य किया जाता है, खनिजों को निकालने के लिए जिन संयंत्रों का उपयोग किया जाता है, जिस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है, इसका हम और बेहतर तरीके से विकास करें, जिसमें हम देखते हैं लगभग एक से पाँच प्रतिशत तक जो खनिज है वो वेस्ट हो जाते हैं, बहुत अधिक या हम कहें बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी के उपयोग ना होने के कारण। तो खनन कार्य के लिए उपयोग की जाने वाली जो टेक्नोलॉजी है या प्रौद्योगिकी है, हम उसका बहुत अच्छी प्रौद्योगिकी को अपनाकर खनिजों को सुरक्षित कर सकते हैं, संरक्षित कर सकते हैं। फिर हम देखें खनिजों का विवेकपूर्ण उपयोग। ये वही बात आ जाती है जो हमने बेहतर विकल्प की बात की थी, मतलब जो भी खनिज जो हैं या जो ऊर्जा के संसाधन हमारे पास कम मात्रा में उपलब्ध हैं या जिस भी हम संसाधन की बात करें तो इसे हम विवेकपूर्ण उपयोग के द्वारा, मतलब इसका कोई भी मतलब कुछ भी अंश या मात्रा जो है वो व्यर्थ नहीं जानी चाहिए, या जहाँ पर भी आवश्यक हो जो उस संसाधन, उस खनिज संसाधन के स्थान पर हम दूसरे संसाधन का उपयोग कर पाते हैं तो वहाँ पर हम उसे अपना कर अपने खनिज संसाधन को संरक्षित रख सकते हैं। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं जो आधुनिक यंत्र और उपकरणों को अपनाकर। तो आ, हमने हम बात कर रहे थे कि खनन कार्य के द्वारा, है ना, जो खनन कार्य में उपयोग, उत्खनन में, खनन में जो भी यंत्र या उपकरण उपकरण जो प्रयोग किए जाते हैं उसे हम जो आधुनिक तकनीक है उसका विकास करें, आधुनिक यंत्रों को अपनाकर भी हम अपने खनिजों को संरक्षित रख सकते हैं।
और इन जितने भी जो हमने पॉइंट देखे हैं, इन सबसे अधिक आवश्यक जो आपके हमारे खनिज पदार्थों को, खनिज संसाधनों को, ऊर्जा के साधन को संरक्षित और सुरक्षित रख रख सकती है, उन सभी में आ, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है वो लोगों में जागरूकता। जब तक आप और हम जागरूक नहीं होंगे तब तक हम अपने किसी भी प्रकार के, चाहे वो खनिज संसाधन की बात करें, ऊर्जा संसाधन की बात करें, उन्हें हम संरक्षित नहीं रख सकते। छोटी-छोटी बात को ध्यान में रखकर अपने आम जो दिनचर्या है, हमारी दैनिक दिनचर्या की जब हम बात करें अपने जीवन में, तो इन सभी को अपनाकर हम अपने खनिज संसाधनों को, ऊर्जा संसाधनों को सुरक्षित और संरक्षित रख सकते हैं। आवश्यकता है आपके और हमारे जागरूक होने की। इन सभी के अतिरिक्त शासन के द्वारा कुछ नीतियाँ बनाई जा सकती हैं इनके संरक्षण के लिए। हालाँकि बहुत सारे प्रयोग जो है वो किए जा रहे हैं, बहुत सारी नीतियों का क्रियान्वयन किया जा रहा है। खनिजों के संरक्षण के लिए बहुत से संदेश दिए जाते हैं समय-समय पर मीडिया के माध्यम से, लेकिन इसमें थोड़ी सी और कड़ाई से इन सभी बातों को लागू करने की आवश्यकता है ताकि हम अपने खनिज संसाधनों को सुरक्षित रख पाएँ और इनका संपोषणीय विकास, संपोषणीय विकास मतलब इसे तो हम आगे और पढ़ेंगे, लेकिन हमारी जो भविष्य की जब हम बात करते हैं या आगे आने वाली जो पीढ़ी है, तो अभी से जब हम उसे सुरक्षित रखेंगे, संरक्षित रखेंगे, तभी हम उन्हें आगे आने वाली पीढ़ी के लिए बचा सकते हैं, अपने भविष्य के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। तो आ, हमने देखा ये खनिज संसाधन और इनकी क्या-क्या समस्याएँ थी, कितने प्रकार के खनिज संसाधन थे, ऊर्जा संसाधन की हमने बात की, इन्हें संरक्षण कैसे दिया जा सकता है और हमारे देश में ये कहाँ-कहाँ मिलते हैं और इनकी क्या विशेषताएँ हैं। जब हम पशु संसाधन की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जो मत्स्य संसाधन है ये एक महत्वपूर्ण संसाधन है, क्योंकि ये लोगों का प्रमुख भोजन है। हालाँकि आज के समय में बहुत से उसके विकल्प ढूंढ लिए गए हैं, लेकिन चूँकि हमारे देश की जो प्राकृतिक दशाएँ हैं वो मत्स्य के लिए अनुकूल हैं, मत्स्य उत्पादन के अनुकूल हैं और साथ ही साथ ये बहुत सारे लोगों को रोजगार रोजगार भी जो है वो उपलब्ध कराते हैं। हम देखें अपने भारत देश में जितने जो तटवर्ती क्षेत्र में निवास करते हैं मछुआरे, ये उनके लिए उनकी आय का एक प्रमुख सोर्स है।
तो इसमें भी नित नए नए जो तकनीक हैं उनका विकास किया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे भारत के निर्यात व्यापार निर्यात व्यापार में भी इसका अहम योगदान है। साथ ही साथ भारत की जो इतनी बड़ी आबादी है इसका ये प्रमुख भोजन है। और हम ये देखते हैं कि मत्स्य उत्पादन में वृद्धि के लिए जब हरित क्रांति का समय आया था तो एक कार्यक्रम चलाया गया था जिसे हम नीली क्रांति के नाम से जानते हैं। तो अब देखते हैं कि हमारे भारत में मत्स्य उत्पादन के कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहां पर मत्स्य पालन किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं समुद्री मछलियों के क्षेत्र। समुद्री मछलियों के क्षेत्र की जब हम बात करेंगे तो हमारे पूरे जो तटवर्ती इलाके हैं, भारत के तटवर्ती जो क्षेत्र हैं, ये इस क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। क्योंकि हम देखते हैं अपने भारत में ये इसका तीन ओर का जो हिस्सा है, एक ओर से ये अरब सागर, पूर्वी छोर में बंगाल की खाड़ी और दक्षिण में हिंद महासागर से घिरा हुआ है। तो जो पूरा प्रायद्वीपीय भारत वाला जो हिस्सा है ये समुद्र से सटा हुआ हिस्सा है। तो हम यहाँ पर देखते हैं लगभग 16 किलोमीटर तक का जो क्षेत्र समुद्री तट रेखा का, ये समुद्री मछली पकड़ने के लिए जो है निर्धारित किया गया है। और इसके जो प्रमुख उत्पादन क्षेत्रों की हम बात करेंगे कि इस तटवर्ती क्षेत्र में भी कहाँ-कहाँ पर मत्स्य उत्पादन किया जाता है, तो ये गुजरात के तट से, है ना, गुजरात के तट से शुरू होकर इसमें आपका महाराष्ट्र आ जाता है। फिर हम कर्नाटक की बात करें, आपका केरल है, फिर आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु और ओडिशा, ये पूरे तटीय हिस्से तक, और ओडिशा के बाद ये आपका पश्चिम बंगाल, इन पूरे तटवर्ती क्षेत्रों तक या इन हिस्सों में समुद्री मछलियों के ये क्षेत्र कहे जाते हैं। और जब हम बात करें कि आपका बंगाल की खाड़ी अर्थात हमारा जो पूर्वी तटीय समुद्री क्षेत्र है, वहाँ पर लगभग 25% ही मछलियाँ जो हैं पकड़ी जाती हैं। तो हमने देखा पूर्वी क्षेत्र से लगभग 25% जो है मत्स्य उत्पादन या मछली पकड़े जाते हैं। और जब हम पश्चिमी तट की बात करें तो इस पश्चिमी तट में आपका कनारा और मालाबार जो जिला है, यहाँ पर इन तटीय क्षेत्रों में भारत के कुल जो समुद्री उत्पादन होते हैं, मत्स्य उत्पादन, उसका लगभग 50% मत्स्य उत्पादन इन्हीं दो क्षेत्रों में किया जाता है। अब इन क्षेत्रों में जो मछलियाँ पकड़ी जाती हैं वो है आपकी मैकरेल, प्राण है, सार्डाइन है, शार्क है और हेरिंग। ये जो है इस प्रजाति की प्रमुख रूप से यहाँ पर मछलियाँ पकड़ी जाती हैं।
अब हम देखते हैं कि भारत में जो मछली पकड़ने का कार्य है उसे हम सामयिक कह सकते हैं। सामयिक मतलब विशेष करके जो समुद्री तटवर्ती क्षेत्र की हम बात करते हैं तो हम देखते हैं जब भी मानसूनी हवाओं में तेज हवाएँ चलती हैं या बहुत अधिक बारिश होती है जिसमें बाढ़ की संभावना होती है, समुद्री बाढ़ के बारे में हम बात कर रहे हैं, या फिर कोई भी विक्षोभ आ रहा है, मतलब तूफान या किसी भी प्रकार के चक्रवात की जो स्थिति होती है, तो उस समय पर मछली पकड़ने का कार्य जो है वो नहीं किया जा सकता, क्योंकि उससे मछुआरों के जीवन में संकट जो है वो उत्पन्न हो सकता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि विशेषकर जो समुद्री तटवर्ती क्षेत्र हैं वहाँ पर मछली पकड़ने का कार्य सामयिक होता है। दूसरा जो है मत्स्य उत्पादन या मछली पकड़ने का क्षेत्र, ये है आपका आंतरिक मछलियों का क्षेत्र। आंतरिक मछलियों का क्षेत्र मतलब देश के जो भीतरी भाग हैं वहाँ पर जो नदियाँ हैं, नहरें हैं, झील है या कोई भी जलाशय जो मिलता है, वहाँ पर जो मत्स्य उत्पादन का कार्य किया जाता है, यहाँ या उन क्षेत्रों में जो मछली पकड़ने का कार्य होता है उसे हम आंतरिक मछलियों के क्षेत्र कहते हैं। हम देखें तो अपने भारत का जो हमारा गंगा है, सतलज है, नर्मदा है, ताप्ती है, कृष्णा, कावेरी, महानदी, इन सभी में मछलियों की जो है वो अधिकता है इन नदियों में। जब हम देखते हैं वर्षा ऋतु आती है, बारिश का जो समय होता है, तो इसमें जब नदियों में बहुत अधिक बाढ़ की स्थिति बन जाती है तो वहाँ पर तब उस समय पे मछली पकड़ने का जो कार्य है वो धीमा हो जाता है, मंद पड़ जाता है। लेकिन जैसे ही बारिश का मौसम समाप्त होता है तो फिर से मछली पकड़ने का कार्य है, इसमें, इस कार्य में जो है वो तेजी आ जाती है। हम देखते हैं जो हमारा पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल में ताज़े पानी का जो क्षेत्र है या हम कहें कि आंतरिक भाग में है, सबसे ज़्यादा मछलियाँ पकड़ी जाती हैं। जिन भी क्षेत्रों में, जैसे हम बात करते हैं तालाब की या किसी भी जलाशय की, जहाँ पर पानी की सतह, जल की जो सतह है वो कम होती है, तो उनकी सतह में कमी के साथ-साथ मछलियाँ पकड़ने का जो कार्य है वो तेज हो जाता है, उसमें वृद्धि हो जाती है। यहाँ पर जो मछली पकड़ने का कार्य है वो विशेष समय की जब हम बात करेंगे तो अप्रैल से लेकर जुलाई का जो समय है वो वहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में मछलियाँ जो हैं वो पकड़ी जाती हैं।
अब हम देखते हैं कि हमारा जो तमिलनाडु है, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल, यहाँ पर इन ये जो राज्य हैं यहाँ पर ताज़े मछलियों, ताज़े पानी में मछलियाँ जो हैं वो पाई जाती हैं और इन्हीं क्षेत्रों में सबसे अधिक मात्रा में मछलियाँ पकड़ने का कार्य किया जाता है। आंतरिक क्षेत्र में जो मछलियाँ पकड़ी जाती हैं उनमें प्रमुख जो प्रजातियाँ हैं वो हम देखते हैं कैटफिश, साफिश, एंकावी, चित्ताला और हेरिंग। इसके साथ ही साथ कतला और मैकरेल जो हैं ये प्रमुख मछलियों की प्रजातियां हैं। अब हम देखते हैं नदियों के मुहाने के मछली क्षेत्र। नदियों के मुहाने मतलब ऐसे क्षेत्र जब नदियां समुद्र में मिलने वाली होती हैं, जो डेल्टाई क्षेत्र होते हैं। तो भारत में जब हम बात करते हैं तो नदियों के मुहाने वाले मछली पकड़ने का कार्य जो है ये हमारे गंगा, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, ताप्ती, ब्रह्मपुत्र, महानदी, ये सभी जो नदियों के जो डेल्टाई क्षेत्र हैं यहाँ पर इन नदियों के मुहाने में मछली पकड़ने का कार्य जो है वो प्रमुख रूप से किया जाता है। और ये पूरा जो क्षेत्र है वो लगभग अंठावन सौ वर्ग मील क्षेत्र में फैला हुआ है। चूँकि यहाँ पर डेल्टाई भूमि जो है वो दलदली होती है तो परिवहन की असुविधा के कारण आ, हम ये देखते हैं कि यहाँ पर जो अधिकांश मछलियाँ पकड़ी जाती हैं वो असुविधा के कारण खराब हो जाती हैं। तो ये हो गई नदियों के मुहाने के मछली क्षेत्र। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं मोती देने वाली मछलियों के क्षेत्र। भारतीय राष्ट्रीय योजना समिति जो है, हाँ, इनके अनुसार जो मन्नार की खाड़ी है, हमारे भारत में मन्नार की खाड़ी, सौराष्ट्र जो तट हो, सौराष्ट्र का जो समुद्री तट है और साथ ही साथ कच्छ की खाड़ी, इन तीनों ही क्षेत्र में जो आइस्टर प्रजाति पाई जाती है मछली की, आ, ये सबसे अधिक मात्रा में है, जिनसे बहुमूल्य मोती जो है वो प्राप्त किया जाता है। हम तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में कमारी द्वीप का जो तटवर्ती क्षेत्र है, यहाँ पर पानवन, पानवन में जो इस प्रजाति की जो मोतियाँ देती हैं जो मछलियाँ, ये प्रजाति जो है वो अधिक मात्रा में पकड़ी जाती हैं। तो हमने देखा हमारे तीन क्षेत्र हैं, पहला मन्नार की खाड़ी, सौराष्ट्र का समुद्री तट, कच्छ की खाड़ी और साथ ही साथ तमिलनाडु का जो कनारी द्वीप, कमारी द्वीप है, इसका जो तटवर्ती क्षेत्र है, इसमें पानवन में मोती देने वाली मछलियों की प्रजातियां अधिक मात्रा में मिलती हैं।
इन चारों के अलावा अन्य मछली क्षेत्र होते हैं जिसमें हमारा आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल, इन तीनों ही राज्यों के जो दलदली क्षेत्र हैं या दलदली समुद्र तटीय जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर शंख मछलियाँ पाई जाती हैं। और ये शंख मछलियाँ जो हैं, इनका जो इन शंख का प्रयोग मंदिरों में पूजा के लिए किया जाता है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं जो केरल है और उड़ीसा, इन दोनों का जो लैगून क्षेत्र है, लैगून झीलों वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर भी ये शंख मछलियाँ जो हैं पकड़ी जाती हैं। तो ये बात हो गई कि हमारे भारत के कौन-कौन से मत्स्य उत्पादन के या मछली पकड़ने वाले क्षेत्र हैं। अब हम मत्स्य उद्योग की समस्या की बात करते हैं। भारत में जो मत्स्य उद्योग है, ये यहाँ पर सफलता की पूरी संभावना है क्योंकि तटवर्ती क्षेत्र हैं, नदियों के मुहाने क्षेत्र हैं, आंतरिक नदियों के जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर हमें बहुत अधिक मात्रा में मत्स्य उत्पादन जो है वो किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर जितना होना चाहिए उस अनुपात में मत्स्य उत्पादन जो है वो कम है। अभी भी छोटी-छोटी नाव के सहारे परंपरागत तरीके से मछलियाँ जो है वो पकड़ी जाती हैं। तो मछली पकड़ने के लिए तकनीक का जो है अभाव है और हमारे यहाँ परिवहन के तीव्रगामी साधनों का भी हर क्षेत्र में बहुत अच्छी तरह से विकास नहीं हो पाया है, जिसके कारण जो मछलियाँ यहाँ पर उत्पादित की जाती हैं उन्हें बाजार तक ले जाने में इनके खराब होने का डर रहता है या नुकसान जो है वो अधिक हो जाता है। और इन सभी के अलावा हम देखें कि नदियों में जल प्रदूषण और मछलियों के जो भोज्य पदार्थ हैं उनका जो भोजन होता है प्रदूषण के कारण, विशेषकर औद्योगिक प्रदूषण के कारण वहाँ पर हमें नदियों में इन चीज़ों का अभाव देखने को मिलता है। तो ये सभी कारण हैं जो वर्तमान में हमारे भारत के मत्स्य उद्योग की प्रमुख समस्याएँ हैं। हालाँकि संभावनाएँ अपार हैं, मत्स्य उद्योग की संभावनाएँ हमारे देश में बहुत अधिक हैं क्योंकि इनके क्षेत्र भी बहुत अधिक हमारे देश में मिलते हैं, लेकिन इन समस्याओं के कारण इसका बहुत अधिक जो है वो विकास नहीं हो पाया है। अब मत्स्य उद्योग के या हम ये कहें कि मत्स्य संसाधन के संरक्षण के लिए कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो की जा सकती हैं, इनकी हम बात करते हैं। तो पहला है आपका नई तकनीक का प्रयोग। जैसा हमने अभी बात की थी कि आ, हमारे भारत में अभी भी प्राचीन जो परंपरागत तरीके से नाव के माध्यम से मछली पकड़ने का कार्य किया जाता है, तो इन सभी आ, के स्थान पर हम नई तकनीक, नई प्रौद्योगिकी का विकास कर सकते हैं और इसके माध्यम से हम मछली पकड़ने का मछली पकड़ने की जो व्यवस्था है वो की जा सकती है और इन तकनीकों का प्रयोग करके हम मछलियों को बहुत अधिक मात्रा में और अच्छी तरह से पकड़ सकते हैं। इसके बाद देखते हैं दूसरा है आपका प्रशीतन का विकास। तो जो कोल्ड स्टोरेज होते हैं उनका अभाव है और इसके कारण मछलियाँ अगर पकड़ी भी जाती हैं अधिक मात्रा में तो बाज़ार पहुँचने तक ये इन खराब हो जाती हैं या इनके खराब होने का डर लगा रहता है। तो अधिक से अधिक मात्रा में हमें प्रशीतन का विकास किया जाना चाहिए ताकि हम इन मछलियों को बहुत अधिक समय तक सुरक्षित रख पाएँ और जो भी समय है बाज़ार तक पहुँचने में, वहाँ तक पहुँचने तक इन मछलियों को सड़ने से हम बचा सकते हैं। और इसके लिए जो हमारा तीसरा प्रमुख हम कह सकते हैं तीसरी विधि जिससे हम मत्स्य संसाधन को सुरक्षित रख सकते हैं, वो है आपका तीव्र परिवहन साधनों का विकास। तो हम अपने भारत के हर क्षेत्र में, चाहे वो दूरगामी क्षेत्र हो, दूरगामी कोई ग्रामीण इलाका हो या कोई कोई भी रिमोट एरिया हो, वहाँ पर भी मतलब हम भारत के हर क्षेत्र में तीव्रगामी परिवहन साधनों का विकास हमें करने की आवश्यकता है ताकि हम जो उत्पादित मछलियाँ किसी स्थान विशेष पर हम जो मछलियाँ उत्पादित कर रहे हैं उन्हें हम बाजार तक पहुँचा पाएँ। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं वैज्ञानिक विकास, है ना। तो आधुनिकतम तकनीकी का प्रयोग करके हम मछली, चाहे वो मछली पकड़ने का कार्य हो या उनके स्टोरेज करने की बात हो, इन सभी में हम वैज्ञानिक तरीकों को अपनाकर मत्स्य उत्पादन को और बढ़ा सकते हैं अपने देश में। साथ ही साथ नेक्स्ट है आपका लुप्त पाए लुप्त प्राय जो प्रजातियां हैं उनका संरक्षण कर आ, करने की, मतलब आ, हमारे देश में आ, ऐसी मछलियां जो लुप्त प्राय हो रही हैं, जिनकी संख्या बहुत कम रह गई है, उनके संरक्षण के लिए भी हमें नीतियां बनानी चाहिए। फिर है आपका मछुआरों के लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए। तो जो मछुआरे समुद्र तटीय क्षेत्र में मछलियां पकड़ने का कार्य करते हैं, उनके प्रशिक्षण के लिए बेहतर व्यवस्था जो है वो की जानी चाहिए ताकि वो अधिक से अधिक मात्रा में और विकट परिस्थितियों में, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मछली पकड़ने का कार्य जो है वो अच्छी तरह से कर पाएँ। तो ये कुछ उपाय हैं जिनके माध्यम से हम मत्स्य संसाधन का संरक्षण कर सकते हैं।